गोवा के पणजी से एक चौंकाने वाला मामला सामने आया, जहां कॉलेज में पढ़ने वाली लड़की सरेआम बलात्कारियों से भिड़ गई और उस रेपिस्ट को लड़की ने जमकर पीट दिया। पूरा मामला गोवा के महापासा के एक कॉलेज का है, जहां कॉलेज में पढ़ने वाली लड़की की चार से पांच दिन पहले स्कूटी खराब हुई थी। उसने अपने ही इलाके में रहने वाले यूसुफ को मदद के लिए बुलाया। यूसुफ मदद के नाम पर उसे एक गैरेज में लेकर गया, जहां गैरेज मैकेनिक ने स्कूटी में कुछ पार्ट्स मंगाने के लिए कहा। यूसुफ ने उसे आश्वासन दिया कि पार्ट्स के पैसे वो दे देगा और उसके साथ उसकी कार में बाइक पार्ट्स की शॉप पर चले। पीड़िता ने यूसुफ पर भरोसा कर लिया, क्योंकि यूसुफ उसी के मोहल्ले में रहता था जिसमें पीड़िता रहती थी। यूसुफ पीड़िता का एक रिमोट एरिया में लेकर गया और जबरन उसके साथ दुष्कर्म करने लगा। फिर पीड़िता को उसके घर छोड़ दिया, लेकिन बात यहीं खत्म नहीं हुई। पीड़िता इस घटना से बेहद सदमे में आ गई। वहीं दूसरी तरफ यूसुफ उसे लगातार फोन कॉल और मैसेजेस के जरिए ब्लैकमेल करने लगा। पीड़िता ने तीन दिन तक उसे कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन 28 जुलाई को उसने यूसुफ को सबक सिखाने का सोच लिया। पीड़िता ने यूसुफ को कॉलेज के गेट के बगल में मौजूद मंदिर के पास बुलाया और उसकी आंखों में मिर्ची पाउडर स्प्रे डाल दिया। इसके बाद बीच सड़क पर उसकी जमकर पिटाई की। यूसुफ के कपड़े तक फट गए, लेकिन बहादुर बेटी ने उसे छोड़ा नहीं। यूसुफ उससे बचने के लिए पीड़िता को घसीटता रहा, लेकिन पीड़िता टस से मस नहीं हुई। आखिरकार मौके पर पुलिस भी पहुंची और यूसुफ को पकड़ लिया, लेकिन जब पीड़िता का बयान सामने आया तो खुद पुलिस भी भौचक्की रह गई। पीड़िता ने बलात्कार का बदला लेने के लिए यूसुफ को सरेआम सबक सिखाने का सोचा था। फिलहाल पुलिस ने युवक को गिरफ्तार कर संगीन धाराओं में मामला दर्ज कर लिया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar.